नमस्कार दोस्तों, जैसा कि हमने अपने पिछले कुछ वीडियोस में सीखा कि किस तरह से हम GST रजिस्ट्रेशन करते हैं, किस तरह से GST में अपना घर में बिजनेस नेम चेंज करना है या Address चेंज करना है, तो किस तरह से हम वो चेंजेस करते हैं। अगर आप GST लेना नहीं चाहते, रखना नहीं चाहते, कंटिन्यू करना नहीं चाहते या किसी कारण से आपका बिजनेस बंद हो गया है, तो किस तरह से हम अपना GST रजिस्ट्रेशन है वो कैंसिल करवा सकते हैं। अगर आप बिज़नेस रन कर रहे हैं, GST बिल भी आप काट रहे हैं, तो किस तरह से आप अपना GST रिटर्न फाइल कर सकते हैं, किस तरह से GSTR 1 और GSTR 3 भी आप फाइल कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें हमने पिछले कुछ वीडियोस में सीखी थी। आज के वीडियो में हम कुछ ऐसी ही हमारे बिजनेस से जुड़ी हुई कुछ खास चीज़ें सीखने वाले हैं जो हमारी shipping से या delivery से संबंधित है। मान लीजिए आप कोई बिज़नेस करते हैं और आपका बिज़नेस वो ऑफलाइन है। ऑफलाइन बिजनेस में आपके पास एक ऑप्शन होता है कि कस्टमर आपके पास आएगा, आपसे प्रोडक्ट परचेज करेगा, वो आपको पेमेंट करेगा और आपका काम वहीं पर ख़त्म हो जाएगा। आप चाहें तो उसको बिल दे सकते हैं। लेकिन अगर आप ऑनलाइन सेल कर रहे हैं तो ऑनलाइन सेलिंग में आपके पास ऑर्डर आएगा, वो किसी भी माध्यम से आ सकता है। आपने वो सामान पैक करना है, उसका बिल जनरेट करना है और फिर आगे shipping कंपनी को आपने दे देना है, जो आगे आपके पार्सल को, आपके shipping शिपमेंट को डिलीवर करेगी। आपके ऑर्डर किसी भी माध्यम से आ सकते हैं। अगर आप सेलिंग अमेज़ॉन से कर रहे हैं, फ्लिपकार्ट से कर रहे हैं, ईबे से कर रहे हैं, मंत्रा से कर रहे हैं, व्हाट्सएप से कर रहे हैं या फिर Facebook से कर रहे हैं, इनमें से कोई भी साधन आप अगर चूज़ कर रहे हैं या अपनाते हैं जिसके द्वारा आप अपना प्रोडक्ट सेल करते हैं, तो भी आपको एक shipping कंपनी, एक courier company की या courier पार्टनर की ज़रूरत पड़ती है जिनके माध्यम से आप ये पार्सल भेज सकते हैं। आमतौर पर जिनके पार्सल बहुत कम या एक दो आते हैं या बिज़नेस उन्होंने शुरुआत की है, वो जनरली अपना पार्सल courier company को देकर आते हैं और वहाँ से वो उसकी रसीद ले लेते हैं और या ट्रैकिंग नंबर ले लेते हैं, फिर आगे वो मैसेज कर देते हैं अपने जो कस्टमर हैं उनको। लेकिन आजकल बहुत सारी मार्केट में shipping सर्विसेज अवेलेबल हैं जिन पे आप बहुत ही जो किफ़ायती रेट हैं, बहुत ही नॉर्मल प्राइस पर आप अपने शिपमेंट को भेज सकते हैं और साथ ही उसमें आपको बहुत सारी सुविधाएं मिल जाती हैं, जैसे कि आपका पार्सल डिलीवर हुआ कि नहीं ये कस्टमर चेक कर सकता है, उसके पास ऑटोमेटेड मैसेज एक रिसीव उसको हो जाता है, मेल पर भी मैसेज चला जाता है, एक लिंक चला जाता है जहां से वो अपनी सर्विस को ट्रैक कर सकता है। साथ ही अगर इन केस कोई कारण है जहां जिस वजह से वो डिलीवर नहीं हो पा रहा है तो आप उसको ट्रैक कर सकते हैं, आपके पास वापस आने की जो ट्रैकिंग है वो ट्रैक कर सकते हैं।
लेकिन इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम ये रहती है आपके सामने कि जब आप इस तरह की सर्विसेज यूज़ करते हैं तो जब आप कोई शिपमेंट भेजते हैं तो उसका जो चार्ज लिया जाता है वही चार्ज जब शिपमेंट किसी कारण से डिलीवर नहीं होता और आपके पास रिटर्न होता है तो वो चार्जेस आपको पे करना होता है। बहुत सारे लोग आज भी इंडिया पोस्ट की सर्विस को इस्तेमाल कर रहे हैं। हालांकि इंडिया पोस्ट सर्विस एक बहुत बड़ी सर्विस है जिसके द्वारा आप दुनिया के किसी भी कोने में अपने पार्सल को या अपने जो प्रोडक्ट हैं उनको आप भेज सकते हैं, डिलीवर करवा सकते हैं। क्योंकि इस इंडिया पोस्ट में सबसे ख़ास बात यह है कि ये सर्विस उन जगहों पर भी प्रोवाइड कराता है जहां पर आपकी प्राइवेट courier कंपनीज नहीं पहुंच सकती या वो डिलीवर नहीं करती। बहुत सारे पिन कोड ऐसे हैं जो इंटीरियर हैं, जो गांव में हैं, जहां पर आपकी courier company नहीं जाती, लेकिन इंडिया पोस्ट वहां डिलीवर करता है। इंडिया पोस्ट से आप अगर कोई शिपमेंट भेजते हैं तो उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। प्रॉब्लम आती है इस तरह की कि वहाँ से आपको जो पर्ची मिलती है या जो स्लिप मिलती है उसको आपको आगे भेजना पड़ता है, जिसके द्वारा आपके जो कस्टमर हैं वो उसको ट्रैक करते हैं। लेकिन बहुत सारी जो प्रोडक्ट्स हैं वो ऐसे हैं जो इंडिया पोस्ट अपने पास अपनी सर्विस से डिलीवर नहीं करता या नहीं भेजता। जैसे बहुत सारे लिक्विड प्रोडक्ट हैं जिनको इंडिया पोस्ट लेने से मना कर देता है। बहुत सारे कांच वाले प्रोडक्ट हैं जो डैमेज होने का खतरा रहता है, वो भी इंडिया पोस्ट लेने से मना कर देता है। हो सकता है इनकी पॉलिसी में हो या ना हो, लेकिन छोटे बहुत सारी इनकी ब्रांचेज ऐसी हैं जो इस तरह के प्रोडक्ट लेने से मना कर देती हैं। और ऐसी समय पर हमें ज़रूरत पड़ती है कुछ प्राइवेट कंपनीज़ की या प्राइवेट courier कंपनीज़ की, जिनके द्वारा अपने प्रोडक्ट को हम अपने कस्टमर तक डिलीवर करा सकें। इसी श्रृंखला में हमारे पास कुछ नाम हैं जिनके बारे में आपको इंट्रोडक्शन मैं देना चाहता हूँ। एक है जो shiprocket के नाम से है, उसको मैंने सबसे पहले यूज़ किया क्योंकि इससे पहले मैं एक जनरल कंपनी यूज़ करता था जिसका नाम ट्रैकॉन है, आपने सभी ने सुना होगा। हमारे पास जब कुछ बहुत कम ऑर्डर आया करते थे तो हम उनको पैक करके ट्रैकॉन के पास ले जाते थे, वहाँ से वो फिर आगे इसको डिस्पैच करते थे और फिर वो डिलीवर करते थे। उसमें टाइम ज़्यादा लगता था, पैसा ज़्यादा खर्च होता था, डैमेज का कोई भी रिबेट या फिर कोई भी रिफंड हमें नहीं मिलता था और बहुत सारी सर्विसेज ऐसी हैं जो हमें मिलती नहीं थी, जैसे ट्रैकिंग की डिटेल्स है, इस तरह की चीज़ें। और shiprocket जब से लॉन्च हुआ और हमने जब से इसको इस्तेमाल करना शुरू किया, इसकी सर्विस काफ़ी अच्छी लगी। शुरुआत में इसके रेट बहुत कम थे, लेकिन अभी इन्होंने रेट बहुत ज़्यादा बढ़ा दिए हैं, जिस वजह से बहुत सारी जो कोरियर्स हैं मैं shiprocket से भेजना अवॉइड करता हूं अभी, क्योंकि इससे जब मैंने रजिस्ट्रेशन किया, इसका रजिस्ट्रेशन बहुत सिंपल है, ऑर्डर बुक करना इसमें बहुत सिंपल है, उसको ट्रैक करना बहुत सिंपल है, अपने कस्टमर के पास उस लिंक को भेजना बहुत सिंपल है। ये सारी चीज़ें इसमें बहुत ईजी टू यूज़ है।
अपने अगले कुछ वीडियोस में मैं आपको दिखाऊंगा भी कि कैसे इसमें लॉगिन करते हैं, कैसे अकाउंट क्रिएट करते हैं, कैसे आप अपना ऑर्डर बुक करते हैं, कैसे उसको ट्रैक करते हैं, कैसे अगर उसमें कुछ प्रॉब्लम है, कैसा इशू आता है तो उसको कैसे सॉल्व करते हैं, कस्टमर केयर पर कैसे बात करते हैं, सपोर्ट का यूज़ कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ें अगले वीडियोज़ में हम डिस्कस करेंगे। अभी फ़िलहाल एक इंट्रोडक्शन के रूप में मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसमें बहुत सारी courier कंपनीज़ रहती हैं जिससे इनका टाई अप होता है। जैसे इसमें आपको ecom मिल जाएगी, bluedart मिल जाएगा, DTDC मिल जाएगा और इसमें अमेज़ॉन मिल जाएगा, ecom मिल जाएगा। इस तरह से इसमें बहुत सारी सर्विसेज रहती हैं, बहुत सारी courier कंपनीज़ ऐड रहती हैं। आपके पिकअप पॉइंट पर कौन सी courier company वर्क कर रही है उस पर भी ये डिपेंड करता है। मान लीजिए आप जहां काम कर रहे हैं कोई छोटी जगह है जहां पर सिर्फ ecom की सर्विस है, तो आपका पिकअप पॉइंट पर सिर्फ ecom की सर्विस ही पिक करने आएगी। उसके द्वारा जहां जहां delivery है वहां वहां वो डिलीवर करेंगे। प्रोसेस बहुत सिंपल रहता है। इनका पोस्ट इनका पोस्ट पेड और प्रीपेड दोनों तरह की सर्विस रहती हैं। आप चाहें तो प्रीपेड यूज़ करें, चाहे तो पोस्ट पेड। मैं अभी तक प्रीपेड यूज़ करता आया हूँ। पहले इसको रिचार्ज कर लेते हैं। रिचार्ज करने के बाद आप पार्सल बुक करते हैं। पार्सल का अमाउंट जो shipping का रहता है वो आपके जो अपने रिचार्ज अमाउंट किया है उसमें से डिडक्ट होता रहता है। जब तक आपका बैलेंस रहेगा आप पार्सल बुक कर पाएंगे। जैसे ही आपका बैलेंस खत्म होगा दोबारा से आपको रिचार्ज करना होगा और दोबारा से आप पार्सल बुक कर पाएंगे। ये सारी चीज़ें मैं आपको लाइव दिखाऊंगा अपने अगले कुछ वीडियोस में। इसी तरह की एक और सर्विस है जो मैं यूज़ करता हूँ जिसका नाम है shipway. Shipway भी एक अच्छी courier सब सर्विस है जिसमें आपको कुछ गिनी चुनी shipping कंपनीज मिल जाएंगी, जैसे bluedart है, अमेज़ॉन है, ecom है और आपका अभी हमारे पास जिसमें delivery भी है। कुछ और कंपनीज भी ऐड हुई हैं लेकिन जिनकी सर्विस हमारे पिन कोड पर नहीं है। आप जब इस सर्विस का यूज़ करेंगे तो वहाँ पर इसकी सर्विस आपको मिल जाएगी। इनका customer care easy to use है। यहाँ पर आपके पास एक अकाउंट मैनेजर एक आपको अलॉट कर दिया जाता है जिनकी मेल आईडी आपके पास रहती है, आप उससे कम्युनिकेट कर सकते हैं। इसका एक कस्टमर केयर नंबर भी होता है जहाँ पर आप टिकट रेज कर सकते हैं किसी भी प्रॉब्लम के लिए और आपका प्रॉब्लम का सलूशन होता है। शुरू में मेरे पास जो हमारे अकाउंट मैनेजर थे वो बहुत अच्छी सर्विस उनकी थी, लेकिन अभी जो अकाउंट मैनेजर हमें अलॉट किए गए हैं वो थोड़ा सा स्लो काम करते हैं। आज मैं कंप्लेन करता हूं तो दो दिन बाद उनका रिप्लाई आता है, तो इस तरह जब तक प्रोडक्ट मेरा डिलीवर हो जाता है। हालांकि इनकी courier सर्विस अच्छी है, इसमें जो भी courier जो shipping कंपनीज जो इसमें ऐड हैं वो सारी अच्छे से काम करती हैं। मैं अधिकतर अमेज़ॉन की सर्विस को यूज़ करता हूँ shipway के द्वारा। इसके प्राइस बहुत ही रीज़नेबल प्राइस हैं जिस पर मैं अपने जो कोरियर्स हैं उनको भेज देता हूँ। इसके साथ ही मैंने एक बार shipyaari भी यूज़ की थी, लेकिन वो बहुत ज़्यादा मुझे, लेकिन उसका जो कस्टमर सपोर्ट था वो मुझे पसंद नहीं आया। एक शिपमेंट भेजने के बाद मैंने उसको बंद कर दिया। इसके साथ ही मैंने delivery के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर भी लॉगिन किया था। साथ ही मैंने ecom की जो courier company है उसके भी जो ऑफिशियल वेब जो पोर्टल है उनका डेस्कटॉप है, क्लाइंट पैनल है, उस पर भी लॉगिन कर रखा है, मैंने अकाउंट क्रिएट कर रखा है। जो भी जहाँ पर मुझे प्राइस रीज़नेबल लगता है उसको मैं यूज़ करता हूँ अपने courier को भेजने के लिए। बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहाँ पर अमेज़ॉन नहीं है, delivery नहीं है, ecom है तो ecom से भेज देता हूँ। जहाँ ecom नहीं है, delivery नहीं है, अमेज़ॉन है, वहाँ मैं अमेज़ॉन को यूज़ कर लेता हूँ। इस तरह से बहुत ही आसान हो जाता है आपके लिए अपने प्रोडक्ट को अपने कस्टमर तक डिलीवर करवाना। ये सारी चीज़ें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता रहूँगा। आपका कोई क्वेश्चन होगा shipping से संबंधित, शिपमेंट के संबंधित, तो आप नीचे कमेंट करके मुझे पूछ सकते हैं। अगर कोई इन्फॉर्मेशन या कोई वीडियो आप इस संबंध में आप चाहते हैं तो वो नीचे कमेंट कीजिए, उसका भी मैं आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा, या फिर अगर पॉसिबल हुआ तो एक वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगा और उसमें मैं क्लियरली बताने की कोशिश करूँगा। आशा करता हूँ आज के वीडियोज़ में हमारे द्वारा दी गई shipping के बारे में जानकारी आपको पसंद आई होगी। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल पर जुड़े रहिए, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा ताकि कोई वीडियो आपसे मिस ना हो। आज के लिए फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।